तो HELLO FRIENDS, मैं आ चुका हूँ नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है DEFECTS. ठीक है, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम DEFECTS को एक ही शीट में, ठीक है, जो मैंने आपको टेबल बता रहा हूँ वो टेबल आपको सिर्फ आपके दिमाग में बिठा के रखना है। ठीक है, इसके बाद डिफेक्ट का कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये गारंटी मेरी है। ठीक है, और एक क्वेश्चन जेई या नीट में हंड्रेड परसेंट डिफेक्ट के टॉपिक से आता ही आता है। तो देखते हैं DEFECTS क्या टाइप के होते हैं और कैसे हम इन्हें याद कर सके। ठीक है, समझने में तो बहुत ईजी है लेकिन याद कैसे कर पाए, ठीक है, तो देख लेते हैं कैसे हम DEFECTS को समझते हैं, कैसे याद करते हैं। और हाँ दोस्तों, ये वीडियो को आप लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। डिफेक्ट, डिफेक्ट मतलब गलतियाँ। ठीक है, मतलब अगर कोई हम क्रिस्टल बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, क्रिस्टल, ठीक है, उसमें सॉलिड बना रहे हैं, उसमें अगर कुछ गलती हो जाती है, कोई एक एटम की गलती हो जाती है, कोई एक पूरे लाइन ऑफ एटम्स की गलती हो जाती है, तो उस टाइप पे अपने DEFECTS होते हैं। Point defect, line defect. Point मतलब क्या, एक पॉइंट मतलब एक एटम था वो एटम चेंज हो गया। मतलब समझो यहाँ पे positive minus positive minus positive minus positive negative positive negative ऐसे था। ठीक है, एक इसमें चेंज आया है सिर्फ, तो उसे कहेंगे पॉइंट डिफेक्ट। पूरे लाइन में चेंज आया उसे करेंगे लाइन डिफेक्ट। लाइन डिफेक्ट हमारे सिलेबस में है नहीं, ठीक है, पॉइंट डिफेक्ट हमें स्टडी करना है। देखते हैं DEFECTS के टाइप, तीन टाइप आपको याद रखने हैं, stoichiometric defect, impurity defect, non stoichiometric defect. याद हो गया सीक्वेंस? एक होते हैं स्टोइकोमेट्रिक, मीनिंग बताऊंगा, ठीक है, स्टोइकोमेट्रिक, एक होते हैं इंप्योरिटी, एक होते हैं नॉन स्टोइकोमेट्रिक। अब स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट है क्या, पहला डाउट तो ये, स्टोइकोमेट्रिक मतलब क्या, स्टोइकोमेट्री वर्ड समझ लीजिए। स्टोइकोमेट्री मतलब रेशियो फिक्स है, ठीक है, सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो रेशियो फिक्स है। मतलब कैसे, अब मैं आपको बताऊंगा। समझो आप लिख रहे हो सी ए ओ एच, ठीक है, ratio one is to one is to one है, ठीक है, लेकिन अगर ये रेशियो सी ए ओ एच का ratio one is to one is to one है, अगर ये रेशियो हो जाएगा C A point nine six, C A point nine four, या समझो हम लिख रहे F E O, F E के oxide F E point nine four, ठीक है, जब ये पॉइंट में आ जाता है इनका रेशियो, किस में आता है रेशियो, पॉइंट में, point nine four, point nine six, उसे हम कहेंगे नॉन स्टोइकोमेट्रिक। समझ गए, मतलब होल नंबर में आ रहा है one is to one is to one, two is to one is to one, two is to two is to two, समझा, उसे हम कहेंगे स्टोइकोमेट्री। और एक होता है जहां पे नॉन स्टोइकोमेट्रिक आता है जीरो पॉइंट नाइन फोर ऐसे, उसे कहेंगे नॉन स्टोइकोमेट्रिक। स्टोइकोमेट्रिक में ठीक है, हो गया, समझ गया, देखो कितना इजी है, स्टोइकोमेट्री, इंप्योरिटी, नॉन स्टोइकोमेट्री। अब स्टोइकोमेट्री में दो स्टडी करने, शॉटकी डिफेक्ट, फ्रेंकल डिफेक्ट। कौन से कौन से, शॉटकी डिफेक्ट, फ्रेंकल डिफेक्ट।
शॉर्टकी डिफेक्ट में क्या होता है, ठीक है, याद करने के लिए बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, और बहुत जल्दी मैं आपको याद भी करवा दूंगा। अब देखो मैं पेंसिल समझाता हूँ कैसे हमें याद करना है। शॉर्टकी डिफेक्ट में क्या होगा, एक positive negative, positive negative, positive negative, positive negative, ठीक है, ऐसा समझो कोई भी अरेंजमेंट है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है। अब क्या हो रहा है इसमें, जो शॉर्टकी डिफेक्ट है, एस से याद रखना सेम, क्या याद रखना सेम। शॉर्टकी डिफेक्ट में क्या हो रहा है, एक पॉजिटिव निकला बाहर और एक नेगेटिव, मतलब same number of positive negative बाहर निकले। समझो दो पॉजिटिव निकले तो दो नेगेटिव निकलेंगे। अब समझो दो पॉजिटिव निकले दो नेगेटिव निकले, ये वाला निकला और ये वाला निकला, ठीक है। तो ये याद रखना, अगर दो पॉजिटिव निकले तो दो नेगेटिव निकलेंगे, मतलब कभी भी same number of positive negative जाएंगे। एस से एस याद रखो, सेम नंबर ऑफ क्या जाएंगे, पॉजिटिव नेगेटिव। अब ये जो क्रिस्टल है, ठीक है, ये कुछ बन जाएगा, देखो ऐसे, ये जो क्रिस्टल है, अब समझो एक पॉजिटिव निकाला बाहर, एक निकाला हमने नेगेटिव बाहर, बच के जाएगा, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक positive negative, positive negative, positive negative, positive negative, ठीक है। अब एक पॉजिटिव एक नेगेटिव जो फर्स्ट थे वो निकल गए बाहर। अब आप देखो अगर दो जो हमारे एक अनायन एक कटायन बाहर निकल जा रहे तो ये हल्का हो जाएगा, डेंसिटी कम हो जाएगी। डेंसिटी किसके प्रोपोर्शनल होती है, मास के प्रोपोर्शनल। कुछ मास बाहर निकल गया तो डेंसिटी क्या हो गई, कम हो गई, तो सीधा लिख देंगे डेंसिटी हो गई कम, ठीक है। सारे पॉइंट देखो कितने रिलेटेड कंसेप्ट से कितने रिलेटेड है। अब अगला, एक पॉजिटिव निकला है एक नेगेटिव निकला है, तो अभी भी जो एटम है वो कैसा है, टो, टोटल जो लैटिस है वो कैसा है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, न्यूट्रल है। ये पॉजिटिव एक नेगेटिव कट करेगा, ये पॉजिटिव एक नेगेटिव को, न्यूट्रल मतलब पता है ना आपको, न्यूट्रल हो गया, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल। तो शॉर्टकी डिफेक्ट में जो होता है वो होता है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। क्या होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। तो याद रखना है शॉर्टकी डिफेक्ट में सेम, सेम नंबर ऑफ निकलते हैं बाहर इलेक्ट्रॉन्स, और जो मतलब अनायंस और कटायंस सेम निकलते हैं, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहती है, डेंसिटी जो है कम हो जाएगी ना, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ गई वैकेंसी, यहाँ पे दो, दो एटम्स की, दो, एक अनायन एक कटायन की क्या आ गई वैकेंसी, क्या आ गई वैकेंसी, ठीक है, क्या आ गई वैकेंसी। अब इसलिए इसको क्या कहेंगे, वैकेंसी डिफेक्ट कहेंगे। इजी, वैकेंसी मतलब पता है ना, खाली, वैकेंसी डिफेक्ट कहेंगे, ठीक है। ये कौन दिखाएंगे, वापस याद रखो एस, एस मतलब सेम, जिनके साइज में सिमिलरिटी है, मतलब जिनका साइज जो है वो सेम है ऑलमोस्ट, तो उससे दिखाने के लिए प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि शॉर्टकी डिफेक्ट वो लोग दिखा दे, ठीक है। शॉर्टकी डिफेक्ट के लिए कोऑर्डिनेशन नंबर हाई चाहिए, क्या चाहिए, हाई कोऑर्डिनेशन नंबर। तो कोऑर्डिनेशन नंबर किसका है होता है, NaCl, CSCl, KCl, ठीक है, कौन से कौन से फर्स्ट ग्रुप वाले जितने भी क्लोराइड्स है उनका।
ठीक है, इसका देख आते हैं अपन फ्रेंकल डिफेक्ट में। याद हो गया, एस से सेम नंबर निकले, वैकेंसी भी आ गई, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी भी बिगड़ी नहीं, लेकिन डेंसिटी थोड़ी सी कम हो गई। ठीक है, अब आते हैं फ्रेंकल डिफेक्ट। ठीक है, इसे हम कहते हैं, कहते हैं डिसलोकेशन डिफेक्ट। क्या कहते हैं हम? डिसलोकेशन डिफेक्ट। क्यों कहते हैं डिसलोकेशन डिफेक्ट? देखो क्या होता है इसमें, ठीक है, फ्रेंकल देखो plus minus plus minus plus minus plus minus plus ऐसे, ठीक है, ठीक है, जैसे हमने पहले बनाया था। अब क्या हो जाता है, ये पूरा अरेंज्ड है ऐसे एक लैटिस में, ठीक है। अब क्या होता है, एक पॉजिटिव जो है यहां से निकलता है, यहां पे आके बैठ जाएगा पॉजिटिव, ठीक है, इंटरस्टिशियल साइड पे। कौन से साइड पे आ जाएगा? इंटरस्टिशियल साइड, ठीक है, मतलब यहाँ पे एक होल बन जाएगा और वो पॉजिटिव उठ के आ जाएगा यहाँ पे, वो पॉजिटिव उठ के कहाँ पे आ जाएगा? यहाँ पे। तो इसे हम कहेंगे फ्रेंकल डिफेक्ट, मतलब अंदर के अंदर ही घुमाना, तो इसे हम कहेंगे ये डिसलोकेट हो रहा है, डिसलोकेट मतलब पोजीशन चेंज करना, तो इसे हम कहेंगे डिसलोकेशन डिफेक्ट। क्या कहेंगे? डिसलोकेट करने वाली डिफेक्ट, डिसलोकेशन डिफेक्ट। तीसरी चीज इसमें जो आती है, अब देखो अंदर के अंदर एटम घूम रहा है, तो क्या मास में कोई फर्क पड़ा टोटल के? नहीं, तो डेंसिटी क्या हो जाएगी इसमें? डेंसिटी रह जाएगी सेम। वाह, डेंसिटी क्या रह जाएगी? सेम, ठीक है। इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी अंदर के अंदर तो घूम रहा है, तो वो भी उसकी मेंटेन रहेगी या सेम रहेगी, ठीक है। मैं थोड़ा धीरे बात कर रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग बोल रहे हैं कि थोड़ा फास्ट बात करते हैं तो समझ में नहीं आता है, ठीक है। ये कौन दिखाते हैं? जिनका radius ratio rule, radius ratio sorry, या फिर कोऑर्डिनेशन नंबर कम हो, जैसे कि AgCl, ठीक है, ZnS। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट बात आती है, यहां पे लिख रहा हूं मैं हाईलाइट करके, क्या वो बात है याद करनी है आपको। AgBr क्या लिखा मैंने? सिल्वर ब्रोमाइड। AgBr जो है शॉटकी और फ्रेंकल दोनों दिखाएगा। क्या? AgBr Schottky और फ्रेंकल दोनों दिखाएगा। AgBr Schottky defect दिखाता है, फ्रेंकल डिफेक्ट दिखाता है। ये प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया हुआ है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। AgBr, AgBr याद कर लो, ठीक है। हो गया शॉटकी फ्रेंकल। यहीं पे कहीं पे स्टोइकोमेट्री चेंज नहीं हुई, ठीक है, इसलिए इसको कहेंगे हम स्टोइकोमेट्रिक DEFECTS. क्या कहेंगे इसे? सॉरी, स्टोइकोमेट्रिक DEFECTS, ठीक है। अब आते हैं अगले इस पे, इंप्योरिटी DEFECTS. बहुत ईजी, ये तो एक मिनट में आपको बता दूंगा मैं इंप्योरिटी में क्या होगा, ठीक है। समझो NaCl है, क्या है हमारे पास दोस्तों? NaCl सबको पता है ना, खाते हो रोज NaCl, Na plus Cl minus, ठीक है, ऐसे कुछ अरेंज है, Na plus Cl minus, वाह बढ़िया, Na plus Cl minus, वाह, Na plus Cl minus, वाह, Na plus Cl minus, Na plus Cl minus. अब ये ठीक है, अरेंजमेंट कैसे भी हो सकता है, लेकिन मैं बताया एग्जांपल के लिए ऐसा होगा, ठीक है। अब मैं बोलता हूँ इम्प्योरिटी मतलब क्या, इम्प्योरिटी मतलब कुछ अलग सा चीज आ गया, ठीक है। यहाँ पे मोस्टली जो आते हैं वो आते, ये कैसा है, मोनोवैलेंट। मोनोवैलेंट मतलब क्या, Na के ऊपर प्लस वन चार्ज है ना, प्लस वन, इसे कहेंगे मोनोवैलेंट। यहाँ पे कोई डायवैलेंट एटम आ जाएगा, क्या आ जाएगा, डायवैलेंट। समझो यहाँ पे स्ट्रोंशियम आ गया, स्ट्रोंशियम सेकेंड ग्रुप का एलिमेंट है, ठीक है, इस पे प्लस टू चार्ज है, और अगर स्ट्रोंशियम दो आ रहा है तो हमको जो है इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी तो मेंटेन करनी है, ठीक है, रिप्लेसमेंट होगा क्योंकि ये इंप्योरिटी आ रही है। अब क्या होगा देखो, दो एन ए प्लस को ये बाहर निकालेगा, बोलेगा निकल इधर से, मेरे, मेरा एरिया है ये, ठीक है, ये इससे पावरफुल है, ठीक है। अब एस आर ने प्लस टू ने पहले सोडियम की जगह घेर ली, उसने बोला अब हाँ मैं तो इधर एस्टेब्लिश हो गया। अब सी एल माइनस वैसे ही है, एन ए प्लस वैसे ही है, सी एल माइनस ऐसे ही, यहाँ पे लेकिन बाकी सब ठीक है वैसे वैसे ही है। यहाँ पे एक गैप आ गया ना, क्यों आया ये गैप, क्यों आया ये गैप, क्योंकि चार्ज बैलेंस करने के लिए अगर एक स्ट्रोंशियम प्लस टू वाला अंदर आ रहा है तो दो सोडियम को बाहर जाना पड़ेगा जिन पे प्लस वन प्लस वन है, लेकिन एक सोडियम की जगह स्ट्रोंशियम ने ले ली, तो वैकेंसी कितने की पैदा हुई, एक। तो यही है कंसेप्ट। क्वेश्चन आपने देखा होगा कितने परसेंट है, वो सब एक क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो याद रखना जितने स्ट्रोंशियम एटम दिख रहा है आपको, जितने स्ट्रोंशियम एटम आ रहे हैं, एक स्ट्रोंशियम एटम के लिए एक वैकेंसी बन रही है, एक स्ट्रोंशियम एटम के लिए एक वैकेंसी बन रही है। सिमिलर केस अगर यहाँ पे कोई आपको ट्राइवेलेंट देता, क्या ट्राइवेलेंट, तीन, तीन वाला, तीन चार्ज वाला, तो तीन सोडियम निकलना पड़ता, लेकिन वो जगह घेरता एक सोडियम की, तो कितना बनता, दो बनता वैकेंसी। लेकिन यहाँ पे क्या केस है, प्लस टू है, तो एक ने तो खुद ने जगह घेर ली और एक वैकेंसी बना। तो याद रखना हर स्ट्रोंशियम आयन एक वैकेंसी बनाएगा ही जरूर, ठीक है। ये हो गया इम्प्योरिटी डिफेक्ट, बहुत ही साधारण सिंपल भाषा में तो हमने समझा दिया। अब बताए non stoichiometric defects. Non stoichiometric बताया आपको मैंने, स्टोइकोमेट्री में नहीं होगा, ठीक है। अब नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट में थोड़ा निकल जाता है, हाँ ठीक है। नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट में इसमें दो टाइप होंगे, मेटल एक्सेस डिफेक्ट, ठीक है, और मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट। क्या बताया मैंने, एक तो मेटल ज्यादा हो गया इसलिए स्टोइकोमेट्री बिगड़ गई, दूसरी चीज मेटल डेफिशिएंट हो गया फिर भी स्टोइकोमेट्री बिगड़ गई, समझे। अब क्या होगा देखो, मेटल एक्सेस डिफेक्ट के दो टाइप्स होंगे। पहला टाइप होगा, ठीक है, कि अनायन की वैकेंसी हो गई। किसकी वैकेंसी हो गई, अनायन। एक भी यार, एक भी ढंग से नहीं चल रहा है यार, हट, ठीक है। किसकी वैकेंसी हो गई, पेन, पेन से लिख लेता हूँ। अनायन की वैकेंसी हो गई, ठीक है, किसकी वैकेंसी होगी? अनायन की वैकेंसी। सेकंड हो सकता है इंटरस्टिशियल कटायंस। क्या होता है मैंने? Metal excess defect due to interstitial cations, ठीक है, बताऊंगा क्या होता है इंटरस्टिशियल कटायंस। और लास्ट में बहुत जबरदस्त क्वेश्चन भी है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन, ट्रिक ऐसी है ना, ये क्वेश्चन आपने हर जगह देखा होगा, एम्स में देखा होगा, और आपका ये क्वेश्चन ऐसे ऐसे सॉल्व हो जाएगा ओरली, गारंटी मेरी, ओरली। पेन नहीं उठाओगे आप, पेन नहीं उठाओगे, ठीक है। अनायन वैकेंसी, इंटरस्टिशियल कटायंस और अनायन वैकेंसी। अब क्या होता है अनायन वैकेंसी में, क्या होगा, नाम से समझ रहे हैं, अनायन बाहर निकल जाएगा, उसके वजह से क्या आ गया, वैकेंसी आ गई, वॉइड बन गया, उसे कहेंगे अनायन वैकेंसी, ठीक है। इतना याद रखना है इसमें, मैं आपको सिर्फ exam oriented point of view से बता रहा हूँ। अनायन की वैकेंसी हो गई, उसे कहेंगे अनायन वैकेंसी, उसकी वजह से स्टोइकोमेट्री बिगड़ गई, इसके वजह से कलर आ जाता है, क्या आ जाता है, कलर। एक बनता है एफ सेंटर, ठीक है, जिसे हम कहते हैं फार्बे सेंटर, याद रखना फुल फॉर्म क्या कहेंगे हम, फार्बे सेंटर। किसके वजह से बनता है ये, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स की वजह से इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो जो डिफ्यूज हो जाते हैं, इलेक्ट्रॉन्स डिफ्यूज होकर इस जगह आते हैं, उसे हम कहते हैं फार्बे सेंटर। इतना याद रखो, फार्बे सेंटर की वजह से, याद रखो मेरी बात, क्या, अनायन वैकेंसी की वजह से फार्बे सेंटर बनता है और फार्बे सेंटर की वजह से कलर आता है। तो कलर कैसे याद रखे, ठीक है, NaCl का कलर कैसे याद रखे, येलो, क्या याद रखे, येलो, ठीक है। KCl का कलर क्या याद रखना है, वॉयलेट। KCl का कलर क्या याद रखना है, वॉयलेट। अब मैंने कैसे याद किया हुआ है, कवि में लिख देता हूँ, कवि, कवि मतलब KCl का वॉयलेट, KCl का वॉयलेट, कवि KCl का वॉयलेट। और इसका मैंने कैसे याद रखा है, हा या ना, मतलब येलो सोडियम का, येलो सोडियम का, हा या ना, येलो सोडियम का कवि KCl violet, ठीक है। अब आता है इंटरस्टिशियल कटायंस की वजह से, ठीक है। अब क्या ये जो डिफेक्ट है, ठीक है, ये फ्रेंकल डिफेक्ट जैसा है, कौन सा डिफेक्ट जैसा है, फ्रेंकल डिफेक्ट जैसा। इसमें आपको पता है, समझ रहे हैं नाम से, इंटरस्टिशियल मतलब कटायंस वही घूम रहे हैं अंदर के अंदर, ठीक है, अंदर आपको पता है कटायंस घूमेंगे, उसके वजह से कुछ स्टोइकोमेट्री चेंज हो जाएगी, उसे कहेंगे इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। इंटरस्टिशियल कटायंस की वजह से, मेटल एक्सेस की वजह से नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट। अब इसका जो एग्जांपल याद रखना है, ZnO, क्या, ZnO, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब अगला चीज मेटल डेफिशिएंसी, इसमें इतना कुछ है भी नहीं, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा भी नहीं क्योंकि आप कंफ्यूज हो गए ज्यादा ज्यादा बता के। हाँ ठीक है, मैं आपको खुद को एक काम बता दूंगा। ZnO का आपको देखना है NCERT में कलर दिया हुआ है, it turns yellow on heating या it turns white on heating, मतलब ZnO को हीट करते ZnO पहले कैसा है, व्हाइट है या येलो है, और हीट करने के बाद कैसा बन रहा है, वो आप मुझे देख के आपको अगर आंसर मिल गया तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आप पे छोड़ता हूँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ZnO का, ये कलर्स वाला, ठीक है। अब इतना से सीखना है इसमें। मेटल डेफिशिएंसी की वजह से, अब तक तो मेटल का एक्सेस हो रहा था, अब मेटल की डेफिशिएंसी होगी, हो गए ना। तो उसके वजह से क्या होगा, उसकी वजह से होगा ये कि अब एफ, अभी समझो ये मेटल है, एफ ई क्या है, मेटल है। अब F E point nine two हो गया और ऑक्सीजन था एफ, देखो नॉर्मल फॉर्मूला क्या होता है, एफ ई ओ, इसे हम क्या कहते हैं, फेरस ऑक्साइड। क्यों फेरस कहते हैं, जब आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू होती है उसे हम प्यार से फेरस बुलाते हैं, लेकिन जब आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री हो जाती है, मतलब उसको गुस्सा आ जाता है, वो एक इलेक्ट्रॉन बाहर फेंक देता है, तो उसे हम कहेंगे ए फेरिक, ठीक है, प्यार से फेरस बुलाएंगे, गुस्से में फेरिक बुलाएंगे, तो इसे हम कहते हैं फेरस ऑक्साइड। लेकिन क्या हो जाता है, यहाँ पे आपको दिख रहा है एफ ई का वन है, ऑक्सीजन का वन है, लेकिन अब ऑक्सीजन का तो उतना ही रहता है, एफ ई का कुछ एटम्स बाहर निकल जाते हैं और मेटल की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके वजह से स्टोइकोमेट्री का रेशियो कम हो जाता है, ठीक है। अगर ऑक्सीजन के भी आठ निकल जाते हैं पॉइंट जीरो एट, तो, तो वन इस टू वन रेशियो आ जाता, क्योंकि वन से one, nine, point nine to से पॉइंट नाइन टू कट जाता तो वन इस टू वन आता। लेकिन यहाँ पे सिर्फ मेटल की डेफिशिएंसी हुई, उसके वजह से नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट आया, इतना याद रखो। अब देखो कमाल का क्वेश्चन, खत्म खत्म है, इसका क्वेश्चन आया ना, मार्क कसम फोड़ दोगे आप, ठीक है। ये ट्रिक बहुत कम, जीरो पॉइंट, मैं बोल रहा हूँ ना आपको, जीरो पॉइंट वन परसेंट बच्चों को ये ट्रिक पता होगा कैसे डायरेक्टली सॉल्व करते हैं। इसका एक लंबा चौड़ा मेथड होता है कि वो चार्ज बैलेंस कीजिए, ठीक है। अगर उसमें आप थोड़ा थोड़ा भी फंस गए ना, और एग्जाम इतना इजी क्वेश्चन थोड़ा सा, मतलब अगर टाइम है आपके पास तो वो भी थोड़ा सा करके सीख लीजिए, लेकिन अगर अभी टाइम एग्जाम नजदीक आ रहा है, ठीक है, उस पर भी आपको मैं कंटिन्यूसली जो न्यूज़ है एग्जाम के रिलेटेड वो देता रहूंगा, एकदम ऑफिशियल न्यूज़। अब देखते हैं इसमें क्या पॉइंट, बहुत ही जबरदस्त पॉइंट आ रहा है इसमें। एक्सपेरिमेंटली ये क्वेश्चन देखा होगा आपने, F E zero point nine eight O, क्या बताया इन लोगों ने, एफ ई का फॉर्मूला दिया हुआ है zero point nine eight O. अब क्या कह रहे हैं मेरे दोस्त ये लोग कि एक्सपेरिमेंट से कुछ पता लगा कि एफ ई का ये जो फॉर्मूला आया है F E zero point nine eight O, तो इससे हमें क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ये कौन सा डिफेक्ट है, समझ रहा है, नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट है। लेकिन क्वेश्चन क्या आता है, देखा होगा एम्स में आपने, नीट में, एनसीईआरटी में, एनसीईआरटी में इसका क्वेश्चन है, और ये ट्रिक यहां से सीखिए, एनसीईआरटी के क्वेश्चन पे लगाइए, आंसर आपका सही आएगा, एकदम परफेक्ट आएगा। Find percentage of F E plus three, ठीक है। आप खुद सोचिए, अगर एफ ई वन मतलब एफ ई ओ होता तो ओ पे माइनस टू होता, आयरन पे प्लस टू होता, ठीक है। मतलब यहाँ पे डोमिनेटिंग स्टेट प्लस टू है, ठीक है, लेकिन उसके वजह से कुछ प्लस टू के एटम्स बाहर चले गए और कुछ प्लस थ्री के एटम्स आ गए।
ठीक है, कुछ प्लस थ्री के आइटम्स उसमें आ गए, उसके वजह से स्टोइकोमेट्री में कुछ चेंज आ गया, उसके वजह से स्टोइकोमेट्री में कुछ बदलाव आ गया, उसके वजह से फॉर्मूला थोड़ा सा चेंज हो गया 0.98। उन्होंने पूछा है एफ ई प्लस थ्री का परसेंटेज बताओ और एफ ई प्लस टू का परसेंटेज बताओ। अब देखो क्या करता हूं मैं, क्या है ये 0.98, मैं क्या करता हूं 1 माइनस जीरो पॉइंट नाइन एट करता हूं, कितना आता है ये 0.02, ठीक है, मतलब 1 से इसका, इसका 1 है, ठीक है, तो मैंने 0 पॉइंट, ठीक है, मैं इसको 1 माइनस जीरो पॉइंट नाइन एट लिख लेता हूँ, तो ये आता है 0.02, कितना 0.02। तो अगर ये 0.02 है तो क्या करना है, ट्रिक क्या है, 0.02 को मल्टीप्लाई करना है 2 से, इंटू 0.02, ये आ जाएगा 0.04, ठीक है, जगह नहीं है यहाँ पे लिखता हूँ, ये आ जाएगा 0.04, सही है, इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 4 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे परसेंटेज पूछा है किसका, एफ ई प्लस थ्री का, तो ये तो मिल गया एफ ई प्लस थ्री का, 4 एटम एफ ई प्लस थ्री के कितने में से, 98 में से, तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, four upon ninety eight into hundred, ठीक है, ये आ जाएगा कुछ 4.08%, ठीक है। ये एलन के मॉडल का क्वेश्चन है, आकाश ने भी दिया है, ऐसा सेम क्वेश्चन एनसीईआरटी में दिया है, सेम टाइप का, ठीक है। तो करना सबको समझ गया होगा करना क्या है, ठीक है। इट वाज फाउंड 0.98 मिल गया, तो आपको देखो दिमाग में हो जाएगा आपका गैप कितने का मिल गया, 0.02 का। आप पहले से ही सबको 100 मान, 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 0.98 को 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 98 तो आपको समझ गया 100 और 98 में गैप कितना है, 2, 2 से 2 को मल्टीप्लाई 2 इंटू 2 करने का जो भी आएगा, समझो यहाँ पे 0.96 होता, ठीक है, एफ 0.96, तो क्या करते हैं, गैप कितने का आया, 4 का, 4 को 2 से मल्टीप्लाई कर दो 8, ठीक है, तो 8 अपॉन टोटल कितने थे 96, तो इंटू 100 कर दो, ये आपको जो वैल्यू मिलेगा 8 पॉइंट कुछ तो समथिंग मिलेगा। तो इससे फायदा क्या होगा, टाइम बच जाएगा। और समझो आपको 8 मिल रहा है, आपको पता है eight upon ninety six into hundred ये करीबन करीबन 1 है, तो 8 पॉइंट कुछ तो आंसर आएगा जस्ट, ठीक है। तो ऑप्शन में आपको पता है, ऑप्शन में रहेगा 3, 7, 10, 15, तो आपको मार्क कर देना है 8 करीबन करीबन, ठीक है। अब आप पूछोगे कि सर आपने तो ये बताया नहीं एफ ई प्लस टू का, तो एफ ई प्लस टू का जो होगा रिमेनिंग बच जाएगा। अगर 4% ये है तो 100 माइनस चार परसेंट बचेगा कितना, 96% एफ ई प्लस टू का, खत्म। तो ये था हमारा पूरा स्टोइकोमेट्रिक नॉन स्टोइकोमेट्रिक DEFECTS, ठीक है। अगर आपको सेशन पसंद आया होगा तो जरूर उसे लाइक कीजिए, क्योंकि मैं रात को ऑलमोस्ट ये डेढ़ दो बजे शूट करके रख दे रहा हूँ कि बाद में अपलोड करूँगा बोल के, तो इसको मैं अपलोड कर दूंगा जल्दी से। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भेजिए ये वीडियो जिनको इससे हेल्प मिलेगी। तो चलिए आपको मैं न्यूज़ भी देते रहूँगा, शॉर्ट लेक्चर वीडियोस भी देते रहूँगा। तो चलिए बाय बाय, अलविदा।